हेलो स्टूडेंट, आज B S C B ten class Bihar board ten class वाले स्टूडेंट यहाँ पे खास तौर पे आप लोग ध्यान दोगे क्योंकि आपका दूसरा चैप्टर शुरू होने वाला है। पहला चैप्टर आप लोग का कंप्लीट हो चुका था, वास्तविक संख्या रियल नंबर, उसमें पूरा एक्सरसाइज को भी कंप्लीट करा दिया गया था और उसमें ऑब्जेक्टिव टाइप का भी पैटर्न बता दिया गया था। तो ख़ास तौर पे आप लोग के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट था, उस एपिसोड को अच्छा से देखें आप लोग, क्वेश्चन वाले जो वीडियो थे उसको भी अच्छा से देखिए। उसके बाद आप लोग जो एमसीक्यू का क्वेश्चन बतलाया गया है, वस्तुनिष्ठ प्रश्न जो बतलाए गए हैं खास तौर पे वो भी बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि आप लोगों को पता है कि 50% ऑब्जेक्टिव आपके एग्जामिनेशन में आते हैं। इसलिए अब हम लोग नया चैप्टर के साथ आ रहे हैं। तो नया चैप्टर, दूसरा चैप्टर का नाम है आप लोग का polynomials, जिसे हम लोग हिंदी में बहुपद कहते हैं। तो आज इसमें introduction का क्लास को बहुत अच्छा से समझेंगे, यानी इस वीडियो को देखने के दरमियान में ही आप लोग को डिफिनेशन क्लियर हो जाना चाहिए, नहीं कि घर पे उतारने के बाद नोट डाउन कर ले उसके बाद उसको रटना है, ऐसा कुछ नहीं है। आप लोग वीडियो देखें और उसी वक्त आप लोग को यहाँ पे क्लियर कर लेना है कि डेफिनेशन कोई खासा तौर पर डिफिकल्ट नहीं है, बिल्कुल आसान है। और आप इस तरह का जो लोग स्टूडेंट बिहार बोर्ड का है समझे कि मैथ मेरे लिए बहुत डिफिकल्ट है, तो इस चीज़ को छोड़ना आप छोड़ दीजिए, आप लोग भूल जाइए कि मैथ बहुत डिफिकल्ट होता है। आप लोगों को काफ़ी ईजी वे में हम समझा रहे हैं। ये एक्सरसाइज भी बहुत महत्वपूर्ण एक्सरसाइज है, इसको भी आसानी वे में समझे, बहुत डिफिकल्ट नहीं है। आप लोग अगर माइंड में सेट कर लोगे कि एक्सरसाइज मैथ बहुत कठिन होता है, बहुत भारी लगता है, तो ऐसा कुछ नहीं है। आप introduction समझ लोगे, इसके वर्किंग रूल समझ लोगे तो क्वेश्चन खुद ब खुद आसान हो जाएंगे। तो देखिए हम लोग आते हैं यहाँ पे बोर्ड पे। देखिए आप लोग का सबसे पहला जो चैप्टर का नाम है यहाँ पे ख़ास तौर पे B S C B ten class के स्टूडेंट के लिए है, जो बिहार बोर्ड से पढ़ते हैं। तो polynomial चैप्टर का नाम है, जिसे हिंदी में हम लोग बहुपद के नाम से जानते हैं। पहला टॉपिक हम introduction यानी परिचय के रूप में पेश कर रहे हैं इस टॉपिक को। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले बहुपद का डिफिनेशन की ओर चल रहे हैं। बहुपद का डिफिनेशन है कि x में बहुपद x चर का ऐसा बीजीय व्यंजक है जिसमें x के केवल अऋणात्मक पूर्णांक घात ही आरोही या अवरोही क्रम में व्यवस्थित रहते हैं, व्यवस्थित रहते हैं उसे बहुपद कहते हैं। यानी कहने का मतलब यह है कि बहुपद x चर का वैसा बीजीय व्यंजक, x बहुपद में ले, y ले, z ले, जो भी हो, तो यानी उसका जो बहुपद होता है उसका हमारा चर का जो बीजीय व्यंजक है जिसमें केवल अऋणात्मक पूर्णांक की घात में होते हैं, यानी पावर इसका कभी माइनस नहीं होना चाहिए। एक चीज़ सोच लीजिए कि कोई भी बहुपद रहेगा उसका पावर माइनस नहीं होना चाहिए, अऋणात्मक होना चाहिए, नॉन निगेटिव नंबर होना चाहिए। अगर इस तरह का कोई चीज़ रहेगा तो वो बहुपद की श्रेणी में आ जाएगा। और अगर कोई भी व्यंजक का बीजीय व्यंजक एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन, अगर किसी भी एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन का पावर अगर निगेटिव हो जाता है, माइनस में हो जाता है, ऋणात्मक हो जाता है, तो ये समझ लीजिए कि वो बहुपद के श्रेणी से बाहर चला गया। तो सिंपल ये समझ लीजिए कि वैसा बीजीय व्यंजक जिसका घात अऋणात्मक हो, जिसका घात अऋणात्मक हो मतलब माइनस नहीं हो। इसके दूसरे शब्दों में भी हम कह सकते हैं कि ऐसा बीजीय व्यंजक जो A zero, A one x, A two x square plus dot dot A n x का पावर एन, इस रूप में रहे, लेकिन यहाँ पे ए एन का वैल्यू जीरो नहीं होना चाहिए और एन एक अऋणात्मक पूर्णांक होना चाहिए। तो दूसरे शब्दों में ये भी हम कह सकते हैं, इसको भी कहने का शाब्दिक अर्थ वही है कि यानी इसका भी पावर जो है अऋणात्मक होना चाहिए, ऋणात्मक नहीं होना चाहिए। तो ये भी डिफिनेशन कहने का मतलब ये भी है। यहाँ पे देख लीजिए फाइव एक्स प्लस एक टू एग्जाम्पल है, यहाँ पे एक्स का पावर वन है यानी प्लस है पावर, तो जाहिर सी बात है क्लियर हो रहा है कि यहाँ पे भी ये बहुपद है। यहाँ पे देख लीजिए एक्स का पावर यहाँ थ्री है, यहाँ पे वन रहेगा, यहाँ पे टू है, तो यानी इससे भी देखने से पता चल रहा है कि इसके सारे पावर धनात्मक है और ऋणात्मक नहीं है। तो इस तरीके से क्लियर है, तो इस तरीके का रहेगा। यहाँ पे भी ये भी डिफिनेशन में देख लीजिए, यहाँ पे पावर टू है, वन है, तो इसका भी घात जो है अऋणात्मक है। तो अऋणात्मक जहाँ पे रहेगा इसका घात, तो ये चीज़ हमेशा बहुपद कहलाएगा। अब बहुपदों का वर्ग, अब जैसे एग्जांपल के तौर पे ये रहता कि x plus one by x, तो अगर इसको सिंप्लीफाई करते हो तो x plus x का पावर माइनस वन, तो यहाँ पे माइनस वन हो गया, तो ये माइनस वन ये सूचित करता है कि ये बहुपद नहीं है क्योंकि इसका पावर ऋणात्मक हो जा रहा है। जैसे ही पावर ऋणात्मक हो जाएगा तो हमारा बहुपद की श्रेणी से बाहर हो जाएगा। तो अब हम आइए टॉपिक को बदलते हैं और देखते हैं यहाँ पे बहुपदों का वर्गीकरण, मतलब क्लासिफिकेशन ऑफ पॉलिनोमियल्स। पॉलिनोमियल के कितने वर्गों में बांटा गया है और क्या क्या उसका नाम है और इसके एग्जाम्पल्स भी देखेंगे आप लोग। तो देखिए पहला है एक पदी बहुपद, जिसे हम लोग मोनोमियल के नाम से जानते हैं इंग्लिश में। तो इसका डेफिनेशन है कि वैसा बहुपद जिसमें सिर्फ एक ही पद होते हैं, मतलब ये जो बहुपद ऐसा है जिसमें वन टर्म होते हैं, एक पद होते हैं। एक पद का मतलब है कि ना उसके उसमें कोई और पद जोड़ा जा रहा है और ना कोई पद घटाया जा रहा है, वो सिर्फ अकेला है। तो अकेला जो भी पद रहेगा वो समझिए आपका एक पदी बहुपद कहलाता है। जैसे हम यहाँ फाइव एक्स स्क्वायर है, ये अकेला है ना, इसमें कोई नंबर को जोड़ा जा रहा है और ना घटाया जा रहा है। टू वाई क्यू, यहाँ भी ये अकेला है, ये भी अकेला है, ये भी अकेला है, तो ये अकेला वाले जो भी पद रहेंगे वो एक पदी बहुपद कहलाएंगे, ये मोनोमियल कहलाएंगे। नेक्स्ट में ध्यान दीजिए, दूसरा है द्विपदी बहुपद, जिसे हम लोग बाइनोमियल कहते हैं। तो बाइनोमियल को ध्यान दें कि वैसा बहुपद जिसमें दो पद होते हैं। अब यहाँ पे है पदों की संख्या बढ़ रही है, शुरू वाले में एक पद थे, अब यहाँ पे पदों की संख्या कितनी हो रही है तो दो। तो जिस बहुपद में पदों की संख्या अगर दो रहेगी तो समझिए वो क्या है, द्विपदी बहुपद, यानी बाइनोमियल उसको बोलेंगे। जैसे यहाँ पे और द्विपद, दो पद को जैसे ही हम लोग बनाते हैं तो उसमें समझिए एक पद वाले बहुपद में चाहे तो जोड़ा जाता है या फिर घटाया जाता है। तो जोड़ने या घटाने के बाद दो पद हो जाते हैं, तो इस तरीके के बहुपद को हम लोग द्विपदी बहुपद कहते हैं। जैसे यहाँ पे three y minus seven, three y एक पद था लेकिन इसमें माइनस सेवन को घटा दिया गया तो दो पद हो गए। यहाँ पे एक्स क्यू एक पद था, इसमें एक्स को जोड़ दिया गया तो दो पद हो गए, यहाँ भी दो पद हो गए। तो इस तरीके के आप लोग क्वेश्चन में भी पहचानना रहेगा, तो इस इसको हम लोग पहचान सकते हैं कि ये द्विपदी बहुपद है। तीसरा देखिए ये त्रिपदी बहुपद है, इसको ट्रिनोमियल हम लोग कहते हैं। इसमें है कि वैसा बहुपद जिसमें तीन पद होते हैं उसे त्रिपदी बहुपद कहते हैं। तो फर्स्ट टाइम में एक पद थे, दूसरा वाले में एक जोड़ा या घटाया गया और तो दो पद हो गए। अब इसमें और एक बढ़ जाएगा तो तीन पद हो जाएगा, और वो तीन पद भी जोड़ने या घटाने से ही मिलते हैं। तो जब कोई भी बहुपद में पदों की संख्या तीन हो जाती है तो समझिए वो त्रिपदी बहुपद कहलाएगा। तो जैसे देख लीजिए यहाँ पे ये एक है, ये एक है, एक, ये तीनों को मिला करके कौन सा बहुपद बन रहा है, तो त्रिपदी बहुपद बन रहा है। यहाँ पे भी तीन पद है, तीनों को मिला करके त्रिपदी बहुपद बन रहा है। चौथा है शून्य बहुपद, जिसको हम लोग जीरो polynomial कहते हैं। तो सिंपल सी बात है, शून्य का मतलब ही जीरो होता है। वैसा बहुपद जिसमें जितने भी बहुपद है उसके गुणांक शून्य होना चाहिए, यानी शून्य से गुना होना चाहिए, जीरो से गुना होने चाहिए। और जिस पद में शून्य से गुना हो जाता है तो पूरा कंपोनेंट ही शून्य हो जाता है, इसीलिए उसको जीरो polynomial यानी शून्य बहुपद कहा जाता है। तो जैसे देखेंगे यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पे, यहाँ पे हम लोग शून्य बहुपद का zero into x square, zero को एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो ही बचेगा। यहाँ पे जीरो को वाई स्क्वायर से मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो ही बचेगा। यानी जिस बहुपद के पद जो होते हैं उसका गुणांक शून्य होता है, जीरो होता है। गुणांक मतलब गुना करने वाले जो अंक होते हैं वो अगर शून्य है तो ये समझिए ये आपका शून्य बहुपद है। नेक्स्ट में चलते हैं, एक है यहाँ पे अचर बहुपद, जिसे हम लोग कांस्टेंट polynomial कहते हैं। कांस्टेंट का यूज़ बहुत जगह और हर सब्जेक्ट में भी इस्तेमाल होता है। फिजिक्स, केमिस्ट्री वगैरह में भी आप लोग देखते हैं कि कांस्टेंट का इस्तेमाल होता है, अचर का इस्तेमाल होता है। तो अचर को अच्छे तरीके से समझ लीजिए आप लोग। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे दिया हुआ है कि वैसा बहुपद जिसमें सिर्फ एक ही पद होते हैं और वह वास्तविक संख्या के बराबर होता है। तो अचर का डायरेक्ट कनेक्शन वास्तविक संख्या से होता है। अचर कहीं पे भी रहता है तो हमेशा वास्तविक संख्या को सूचित करता है। तो सिंपल समझ जाए कि अचर बहुपद एक वैसा बहुपद है जिसमें सिर्फ एक ही पद होते हैं और वह किसके बराबर होता है, तो वास्तविक संख्या के बराबर होता है। तो इस तरीके के बहुपद को हम लोग क्या बोलते हैं, अचर बहुपद। जैसे यहाँ पे ले लिए एक, यहाँ पे एग्जाम्पल है सेवन माइनस ग्यारह रूट फाइव, सारे के सारे कांस्टेंट वैल्यू है, इसीलिए इस पद को हम लोग कांस्टेंट polynomial कहेंगे। तो ये हमारा इसका वर्गीकरण कंप्लीट होता है। वर्गीकरण के बाद हम लोग देखेंगे बहुपद के प्रकार, इसको कितने प्रकार से बहुपद को विभाजित किया गया है वो इसको समझेंगे। तो ये वाले पद के अनुसार थे। अब हम लोग पावर के हिसाब से देखेंगे कि पावर के हिसाब से पॉलिनोमियल्स को कैसे कैसे इसको बांटा जा रहा है, इसको विभाजित किया जा रहा है। तो देखिए सबसे पहला हम लोग लिए है एक घातीय बहुपद, जिसको हम लोग लीनियर polynomial कहते हैं। लीनियर polynomial, एक घातीय बहुपद। तो सिंपल सी बात है कि एक घात वाले बहुपद को एक घातीय बहुपद कहते हैं। कोई भी बहुपद रहेगा उसका अधिकतम पावर देखना है कि कितना है।
अधिकतम पावर अगर वन रहेगा तो वो एक घातीय बहुपद कहलाएगा, लीनियर polynomial कहलाएगा। जैसे यहाँ पे टू एक्स प्लस वन है तो हमको बहुपद यानी एक्स वाले चर पे ध्यान देना है। एक्स का पावर कितना है अधिकतम, तो वन है। यहाँ पे भी ध्यान देना है एक्स वाले में, तो पावर कितना है, वन है। तो ये वन पावर हमें ये सूचित करता है कि ये एक घातीय बहुपद है, इसका पावर एक है, पावर का मतलब घात होता है। तो जिस बहुपद का अधिकतम घात वन है तो हमेशा एक घातीय बहुपद कहलाता है। दूसरा देखिए द्विघातीय बहुपद है, इसको क्वाड्रेटिक polynomial कहते हैं। क्वाड्रेटिक polynomial का मतलब ही होता है क्वाड, क्वाड्रेट, क्वाड्रेटिक मतलब स्क्वायर होता है, वर्ग होता है। क्वाड्रेटिक polynomial का मतलब है कि दो घात वाले बहुपद को द्विघातीय बहुपद कहते हैं। मतलब वैसा बहुपद जिसका अधिकतम घात, मैक्सिमम जो पावर है, अगर वो दो रहेगा तो सिंपल हम लोग डिनोट करेंगे कि ये द्विघातीय बहुपद है। तो यहाँ पे देख लीजिए, जैसे यहाँ पे एक एग्जाम्पल लिया गया है, यहाँ पे पावर x भी है और एक्स स्क्वायर भी है, इसका पावर वन है, इसका पावर टू है, तो अधिकतम कितना है, टू है। तो अधिकतम वाले से हम लोग बहुपद का नाम देते हैं, तो अधिकतम पावर दो है, इसलिए ये द्विघातीय बहुपद हो जाएगा। इसमें भी एग्जाम्पल देखेंगे, यहाँ भी पावर वन है और यहाँ टू है, तो टू वाले पे हम लोग इंडिकेशन करेंगे तो अधिकतम पावर कितना हो गया, दो हो गया। तो अधिकतम पावर के बुनियाद पे इस बहुपद को भी हम लोग द्विघातीय बहुपद की श्रेणी में रखेंगे। नेक्स्ट देखिए, यहाँ पे त्रिघातीय बहुपद है, जिसे हम लोग क्यूबिक polynomial कहते हैं। तो यहाँ पे देखिए तीन घात वाले बहुपद को त्रिघातीय बहुपद कहते हैं। अब बहुपद में देखने के बाद हम लोग पहचानेंगे कि बहुपद का अधिकतम घात कितना है, अधिकतम पावर कितना है। पावर अगर अधिकतम तीन हो जाएगा तो ये त्रिघातीय बहुपद कहलाएगा, क्यूबिक polynomial कहलाएगा। जैसे यहाँ पे एक एग्जाम्पल लिया गया है, एग्जाम्पल में देखिए यहाँ पे x का पावर वन है, यहाँ पे x का पावर टू है, यहाँ x का पावर थ्री है, तो अधिकतम तो ये वाला हो रहा है, तो अधिकतम पावर कितना है, तीन है, इसलिए इस बहुपद को हम लोग त्रिघातीय बहुपद कहेंगे। यहाँ पे भी एक एग्जाम्पल लिया गया है, यहाँ भी पावर देखिए वन है, ये टू है, ये थ्री है, तो अधिकतम ये है, तो यानी तीन अधिकतम पावर है, इसलिए इसको हम लोग त्रिघातीय बहुपद कहेंगे। अब यहाँ पे एक और है चतुर्थ घातीय बहुपद, चतुर्थ घातीय बहुपद है, क्वार्टिक polynomial है या बाई क्वाड्रेटिक polynomial इंग्लिश में इसे कहते हैं। तो ध्यान दीजिए यहाँ पे कि जिस बहुपद का घात कितना होना चाहिए, चार, अधिकतम घात जिस बहुपद का चार हो जाएगा वो हमेशा क्या कहलाएगा, चतुर्थ घातीय बहुपद कहलाएगा। तो यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पे दिया गया है, एक छोटा सा एग्जाम्पल है। यहाँ पे देखना एक्स अकेला है, यहाँ पे पावर फोर है, यानी क्लियर हो जाएगा कि ये चतुर्थ घात वाले हैं। यहाँ पे भी पावर फोर है, ये भी एक बड़ा सा एग्जाम्पल लिखे, यहाँ पावर वन है, यहाँ टू है, यहाँ थ्री है, यहाँ फोर है, अधिकतम ये वाला है, तो इसके अनुसार हम लोग इंडिकेट कर लेंगे, कम वाले पे ध्यान हमें नहीं देना है। यानी ये सारे डिफिनेशन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पहले एक्सरसाइज के जो भी क्वेश्चन रहेंगे इस पे आधारित रहेंगे, आप लोग इसके माध्यम से सॉल्यूशन करना रहेगा। तो अब हम लोग आते हैं इसके कुछ वर्किंग रूल्स क्या है और एक पहला एक्सरसाइज भी हम लोग अभी तुरंत कंप्लीट करेंगे। तो देखिए अब हम लोग कुछ और तो स्टूडेंट देखिए, अब इसके कुछ वर्किंग रूल हैं। तो वर्किंग रूल में यानी कार्यकारी नियम, यानी बनाने का नियम जिसको हम लोग कहते हैं, यानी क्वेश्चन जिस बेसिस पे बनाया जाता है और उसके जो इवैल्यूएशन जिस रूल पे किया जाता है वही हमारा वर्किंग रूल है। तो देखिए यहाँ पे पहला है रूल में ये बताया जा रहा है कि आलेख द्वारा किसी बहुपद को एक घातीय या द्विघातीय पहचानने का नियम। आपके फर्स्ट एक्सरसाइज में इस प्रकार के क्वेश्चन रहेंगे कि एक आलेख बना हुआ रहेगा, ग्राफ बना हुआ रहेगा, उस ग्राफ को देख के बतलाना है कि यह एक घातीय बहुपद है या यह द्विघातीय बहुपद है, या ये भी उसमें कंडीशन रहेगा कि ना एक घातीय है और ना ही द्विघातीय है। तो तीन कंडीशन रहेंगे। तो यहाँ पे जो मैं दो नियम बताने जा रहा हूँ, ख़ास तौर पे उसको नियम की याद कर लो, एक भी क्वेश्चन आपका छूटने वाला नहीं है। तो यानी फिर से हम रिपीट कर देते हैं कि इस क्वेश्चन में यही हमें पता करना है, ग्राफ के द्वारा हमें ये चीज़ क्लियर करना है कि कौन सा एक घातीय बहुपद है और कौन सा द्विघातीय बहुपद है। और जब ये दोनों नियम नहीं फॉलो करेंगे तो वहाँ पे हमें स्टेटमेंट के तौर पे ये लिखना पड़ेगा कि ना एक घातीय बहुपद है और ना ही द्विघातीय बहुपद है। तो देखिए यहाँ पे नियम को देखिए, एक घातीय बहुपद का आलेख एक सरल रेखा में होता है। जैसे आप लोग ग्राफ देखते हैं ऐसे बनाया जाता है, तो इस तरीके से रहता है, यहाँ एक्स रहता है, ये एक्स डैश रहता है, ये वाई रहता है, ये वाई डैश रहता है, यहाँ पे ओरिजिन है जीरो। तो यानी मान लीजिए एक सरल रेखा ऐसे खींच दिया, तो यानी कभी भी एक सरल रेखा रहेगा तो इसको हम लोग बोल देंगे क्या है, एक घातीय है। सरल रेखा हमें इंडिकेशन यही करेगा, एक घातीय बहुपद का ही इंडिकेशन करेगा। तो किसी भी तरफ एक सरल रेखा खींचा हुआ मिलेगा तो आप इस चीज़ को सूचित करेंगे कि यह एक घातीय बहुपद की श्रेणी में है। दूसरा देखिए कि द्विघातीय बहुपद का आलेख अगर परवलय या अधोमुखी चित्रों जैसा होता है, यानी जब हम लोग ग्राफ देखेंगे, यहाँ पे ग्राफ हमारा इस प्रकार से है, जब इसमें हमारा ये एक्स है, एक्स डैश है, वाई है, वाई डैश है, यहाँ पे ओरिजिन है, अधोमुखी परवलय इस प्रकार का होता है। जैसे मान लीजिए ऐसे दिया हुआ है, ठीक है, इस तरीके का फिगर बना हुआ रहेगा, ऐसे रहेगा, या इसका उल्टा टाइप का भी ऐसे रहेगा, कुछ भी परवलय यही होता है, परवलय के रूप में हो या इसको अधोमुखी कहा जाता है, तो ये हमेशा हमारा द्विघातीय बहुपद कहलाएगा, ये ये द्विघातीय बहुपद हो जाएगा। तो बस इतना ही पहचानना है कि अगर सीधा रेखा रहेगा एक घातीय, परवलय की तरह जो घुमा हुआ थोड़ा रहेगा, कर्व रहेगा, तो ये समझिए ये द्विघातीय बहुपद हो जाएगा। अब दूसरा यहाँ पे नियम को देखिए कि आलेख द्वारा किसी बहुपद के शून्यांकों की संख्या यहाँ पे बताना है, शून्यांकों की संख्या बतलाना है, जीरोज polynomial क्या होता है। तो यहाँ पे भी देखिए नियम बतलाएं कि सबसे पहले यह देखना है कि बहुपद में आलेख एक्स अक्ष पर कितने बिंदुओं को काट रहा है। जैसे यहाँ पे भी ग्राफ ही बनेगा, ग्राफ के माध्यम से यहाँ पे भी क्लियर करना रहेगा। जैसे मान लीजिए कि एक लाइन ऐसे खींच दिए यहाँ पे, ये हमारा एक्स अक्ष है, एक्स डैश है, वाई वाई डैश, ये हमारा ओरिजिन है। एक रेखा है यहाँ पे, ये खींचा गया, तो इसमें सिर्फ हमें एक ही चीज़ को पता करना है कि एक्स अक्ष के कितने बिंदु पे ये कटा है। तो जब ये रेखा चलता तो एक्स अक्ष तो हमारा यहाँ है, तो कितना बार कट रहा है, एक एक बार कट रहा है। तो यानी यहाँ पे जो शून्यांकों की संख्या हो जाएगा वो एक हो जाएगा, जितना बार कटेगा वो शून्यांकों की संख्या उतना ही हो जाता है। तो शून्यांकों की संख्या इक्वल टू वन हो जाएगा। अगर इसी चीज़ को ऐसे करके काटा जाएगा, यहाँ पे, यहाँ पे से ऐसे ऐसे ऐसे, तो यहाँ पे एक बार कटा, यहाँ पे एक बार कटा, दो हो गया, यहाँ पे एक कटा तीन, यहाँ पे एक कटा चार, इस तरीके से गिनेंगे। तो यहाँ पे वही दिएगा बहुपद के शून्यांकों की संख्या उतनी ही होगी जितने बिंदुओं पर बहुपद के आलेख पे कटता है। तो एक्स अक्ष पे कोई भी लाइन जितना बार कटेगा, समझिए आपका शून्यांकों की संख्या उतना ही। एक बार एक सीधा रेखा खींचे हम लोग, सीधा रेखा खींचे तो एक अक्ष पे एक ही बार कटा, ऐसा कर्व हम लोग बनाए तो कई चार बार एक अक्ष पे सटा वहाँ पे कटते गया, तो हम लोग वहाँ पे शून्यांकों की संख्या यहाँ पे कितना हो जाएगा, फिर चार हो जाएगा दूसरा कंडीशन में। तो यही इसका है। अब एक्सरसाइज आप लोग देखेंगे यहाँ पे 2.1 एक्सरसाइज में चल रहे हैं, तो चलिए आइए अब एक्सरसाइज में। तो हाँ स्टूडेंट, अब हम लोग चलते हैं एक्सरसाइज की तरफ। तो देखिए आप लोगों को जो भी क्वेश्चंस का प्रॉब्लम बताया जाता है वो केसी सिन्हा के बुक से लिया गया है। तो देखिए अब हम लोग चलते हैं यहाँ पे एक्सरसाइज 2.1। यहाँ पे एक्सरसाइज जो दिया हुआ है ये 2.1 से लिया गया है। तो 2.1 में देखिए पहला क्वेश्चन में ये पता करना है कि बहुपद एक घातीय है या द्विघातीय है या एक घातीय या द्विघातीय, दोनों में से कुछ भी नहीं है, ये पता करना हम लोग। तो देखिए सबसे पहले एक पहला क्वेश्चन फर्स्ट का फर्स्ट से ही लिए है, बुक से आप लोग मिला लेंगे। तो पहला एक घातीय और द्विघातीय में हमने दो नियम बताया। पहला कि अगर सरल रेखा रहेगा तो एक घातीय बहुपद रहेगा, अगर यदि उसका परवलय रहेगा तो द्विघातीय रहेगा, और अगर नया किस्म का कुछ और फिगर मिलता है तो ना एक घातीय होगा और ना ही द्विघातीय होगा। तो पहला क्वेश्चन में देखिए यहाँ पे एक सरल रेखा है, ये सरल रेखा हमें क्या शो करता है कि यह एक एक घातीय बहुपद है, यह एक घातीय बहुपद है, सरल रेखा ये इंडिकेट करेगा। एक क्वेश्चन नंबर तीसरा लिया गया, यहाँ पे देखिए परवलय बना हुआ है, अर्धगोला टाइप का है, तो ये परवलय रहेगा तो ये हमेशा द्विघातीय बहुपद को सूचित करेगा, तो ये द्विघातीय हो जाएगा। यहाँ पे देखिए ना सरल रेखा है और ना परवलय टाइप का है, ये दोनों से हट करके है। तो जब इस तरह का क्वेश्चन रहेगा हम लोग को, तो ये क्वेश्चन में जो सॉल्यूशन हमारा रहेगा ना तो एक घातीय और ना ही द्विघातीय। तो इस तरीके से ऐसा क्वेश्चन का आंसर लिखेंगे ये ना एक घातीय है और ना द्विघातीय है। तो ये हमारा पहला जो वर्किंग रूल में नियम बताया है उस पर आधारित ये प्रश्न हो गए। अब अगला क्वेश्चन नंबर टू से लिया गया। अब इसमें शून्यांकों की संख्या पता करना है। तो शून्यांकों की संख्या पता करने से रिलेटेड भी मैंने दो नियम बताया। सबसे पहला नियम ये लिखे हैं कि आलेख को ये देखना है कि जितने भी बिंदु हैं एक्स अक्ष पे कितनी जगह पे कट रहा है, एक्स अक्ष पे बिंदुओं की संख्या ज्ञात करना है। और दूसरा नियम ये बतलाए थे कि जितने बार कटता है वही शून्यांकों की संख्या होता है। यही मैंने दो नियम बताया है। तो क्वेश्चन नंबर देखिए टू का एक फर्स्ट लिए है। फर्स्ट में देखा गया खींचा गया तो यहाँ पे एक्स अक्ष पे एक यहाँ बार कट रहा है और एक यहाँ पास कट रहा है, तो दो जगह कट रहा है। तो शून्यांकों की संख्या कितने हो जाएंगे हमारे, शून्यांकों की संख्या, शून्यांकों की संख्या यहाँ पे दो हो जाएगा। इस क्वेश्चन में देखेंगे कितने जगह पे कट रहा है, तो एक यहाँ पे कट रहा है, एक यहाँ पे कट रहा है, एक यहाँ कट रहा है, यानी एक दो तीन जगह हो रहा है। तो शून्यांकों की संख्या कितना हो जाएगा यहाँ पे, शून्यांकों की संख्या इक्वल टू थ्री हो जा रहा है, यहाँ पे तीन बार कट रहा है। तीसरा क्वेश्चन जो हमारा इस एक्सरसाइज का, उसमें भी यही पता करना है कि शून्यांक की संख्या कितने हैं। तो यहाँ पे भी हम लोग गिनेंगे कि पहला बार एक अक्ष पे यहाँ कट रहा है, दूसरा बार एक अक्ष पे यहाँ कट रहा है, तीसरा बार यहाँ एक अक्ष पे कट रहा है और चौथा बार यहाँ। तो यहाँ भी शून्यांक हमारे कितने हो जाएंगे, यानी शून्यांकों की संख्या जो है यहाँ पे चार हो जाएगा। तो इस तरीके से क्वेश्चन है बहुत सिंपल है। ये एक्सरसाइज 2.1 हमारा कंप्लीट हो रहा है। तो इस तरीके के तीन ही टाइप के क्वेश्चन है। तो स्टूडेंट आज introduction के साथ साथ आपका एक्सरसाइज 2.1 भी क्लियर हो रहा है। इस introduction को अच्छा से समझें, इसको दो चार बार रिवीजन कर लीजिए और इसे नोट डाउन भी कर ले अपने नोटबुक कॉपी में। उसके बाद क्वेश्चंस को वन बाई वन करके सारे क्लियर कर लेंगे। तो आज का क्लास यहीं पे क्लियर किया जाता है स्टूडेंट। और इस चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करना नहीं भूलें, इसे लाइक भी करें, अपने दोस्तों को शेयर करें, क्योंकि ये इन्फॉर्मेशन ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच पाए। तो आज तक के लिए यही। तो thank you student.